BigScreen में आपका स्वागत है। इस बात में कोई दोहराई नहीं है कि पति पत्नी का रिश्ता प्यार, विश्वास और बेहतर समझदारी पर टिका होता है। अगर इनमें से एक भी कम होता है तो आपकी शादीशुदा रिश्ते में दिक्कतें आनी शुरू हो जाती हैं। मैरिड लाइफ को संभालने के लिए दोनों पार्टनर का समझदार होना काफ़ी ज़रूरी है, वरना छोटी छोटी बातों के कारण होने वाले लड़ाई झगड़े रिश्ते की नींव को कमज़ोर करने में देर नहीं लगाते हैं। हालांकि जो लोग मुश्किल घड़ी में भी पार्टनर का साथ देते हुए उन्हें समझते हैं और उतार चढ़ाव के दौरान भी अपनी समझदारी से चलते हैं, उनका रिश्ता समय के साथ न सिर्फ मजबूत बनता है बल्कि लोगों के लिए भी इंस्पिरेशन बन जाता है। ऐसा ही कुछ बॉलीवुड के बादशाह Shah Rukh Khan और गौरी खान के साथ भी हुआ था, लेकिन दोनों की आपसी समझ और उनकी पत्नी के साथ ने उनके बॉन्ड को बेहतर और स्ट्रांग बना दिया। दरअसल गौरी से शादी करने के दौरान शाहरुख फिल्म दिल आशना की शूटिंग कर रहे थे। शादी की पहली रात को उन्होंने फिल्म की डायरेक्टर हेमा मालिनी को इस बारे में जानकारी देनी चाहिए थी, लेकिन किंग खान के फ़ोन करते ही एक्ट्रेस ने उन्हें सेट पर बुला लिया था। शाहरुख भी यह सोचकर पत्नी गौरी को वहां लेकर पहुंच गए कि उनकी मुलाकात ड्रीम गर्ल हेमा से करा पाएंगे और उनका काफ़ी देर इंतजार करने के बाद गौरी को मेकअप रूम में बैठाकर शाहरुख शूटिंग करने चले गए थे। उस वक्त रात के ग्यारह बज रहे थे और गौरी शादी वाली हैवी साड़ी और ज्वेलरी पहने मेकअप रूम में लोहे की कुर्सी पर सो गई थी। जब रात के दो बजे शाहरुख वहां पहुंचे और उन्होंने अपनी पत्नी की हालत देखी तो वह बेहद इमोशनल हो गए थे। एक इंटरव्यू के दौरान किंग खान ने खुद बताया था, मेकअप रूम में ढेरों मच्छर गौरी को काट रहे थे। ऐसा देखकर मेरी आंखों में आंसू आ गए थे और मेरे लिए यह अपमान का दिन बन गया था। गौरी की सुहागरात के दिन उन्हें मच्छर वाले उस कमरे में रहना पड़ा था। हालांकि फिर मैंने उन्हें उठाया था, लेकिन उन्होंने मुझसे कुछ नहीं पूछा। मैं भी एकदम चुप ही रहा और हम दोनों जिस होटल में रुके थे वहां वापस आ गए। मेरे लिए वह स्ट्रगल के दिन थे, लेकिन उस रात ने मेरी लाइफ में काफ़ी बड़ा रोल प्ले किया। शाहरुख की इन बातों से समझा जा सकता है कि मुश्किल वक्त में गौरी ने हमेशा उनका साथ दिया था, जो अक्सर कपल्स नहीं कर पाते हैं। जब पार्टनर किसी मुश्किल परिस्थिति में फंस जाता है तब आपका पूरा फर्ज बनता है कि आप उनके हालातों को समझने का प्रयास करें। जो लोग कठिन वक्त में भी अपने साथी की स्थिति समझ में सक्षम रहते हैं, उस वक्त के साथ पार्टनर और भी ज़्यादा करीब आ जाता है। आपको यह समझना होता है कि जीवन में कई उतार चढ़ाव आते हैं, लेकिन अगर पति पत्नी एक दूसरे का सपोर्ट सिस्टम बने रहते हैं तो हर वक्त गुजर जाता है। गाइस, क्या कहना है आपको गौरी और Shah Rukh Khan के इस रिश्ते के लिए? प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें और साथ ही साथ सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए BigScreen.